कुडीनिंग दियर दोस्तों स्वागत है आपका प्रियंका की किचन में तो फ्रेंट्स आज हम बनाने जा रहे हैं डाल और जीरा राइस उसके लिए मैंने कटोरी चावल रखे हैं ये कोलम राइस है और दूसरा मैंने लिया है आदी कटोरी मूंग की डाल लिये है और इसमें कुक चुक करेंगे तो सबसे पहलें हम कुक कर में डाल को डालें गे अच्छह से जाल कर दोकर दो कर दो दो लिए गोव लेंगे त किस दाल कम बनाएंगे अच्छाअ कुछे से वाश कर लिया है अब इसमें मिलाये है दूसित गाइंगे नमक pertama एक ।ब ठेमी मिर्श्योष कुकरेंगे तो चल्orem न में लगा देती है। दाल को पक्ने तक हम कुक करेंगे। तब तक हम अपने चाओल तैयार करते हैं तो इदर से जीरा राइस बनाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है इसमें 1土 ना दाला गख तेल, 1土 में डैसी गी , ग़र गरम हो हो काई, तेल तेज-पक्ता गषेगीं , लेशे न रिखन लेज़ काला हुआ बीरा राइस बना रहे हैं तो फ्लेवर हमारे ओयल में अच्छे से लिक्स हो जाना चाहिए अब इसमें चावल टाल देंगे जो हमने बिगोकर रखे हैं मालें अब इसमें पाने टाल देंगे एक कट ओरी चावल नहीं तो तो पीम कट ओरी पानी डालेंगे अब जो भी लेते हैं अगर आप एक कप पानी देते हैं तो इसका तिमगोना पानी गया दालेंगे क्योंकि मेरे कोलम राह से है अगर आगर अबासमती चावल बना रहें थो पानी ठोड़ा हो ऌ南ंभ ने डें गें कि यसमे कोंध्रीम के देंगे थे डाम करेंगी कि तांकि आपसे खावल रहा वायल हो रहा है चावलों का पानी पूरा ड्राय हो गया है तो अभी थोड़े से कुपनेंग हुए है अभी इसके उपर वापर से हम इसे कवर कर देंगे और इसका गैस का फ्लेम अब हम लो कर देंगे पहले हमने इसे हाय फ्लेम पर रखा था अब गैस का फ्लेम लो कर देते हैं जो इसका पा अब बंद कर देते है इन ढाल थृटा हुआ हट कर देते हैं कि अजया में आधा हुआ है अन्य पहले ते से लिए यह मैंड है और इसमें हम इसमें डालेंगे एक छमर असमिय के आप चाहें तो नॉर्मल तेल में भी इसे तड़का दे सकते हैं तो इधर हमने प्रेशर कुक खोल दिया है यह देखिए दाल हमारी अच्छे से गल चुकी है इसे मैंने 3-4 सीटी तक प्रेशर कुक किया था क्योंकि इसमें हमने चने की डाल डाली थी इसलिए तो चलिए तड जीरा जुटकी हींग अब मिलाएंगे इसमें लस्न कटा हुआ यह करेंगे जूट कूग मिलाएंगे एक थोटा सा प्याज प्याज को पांच मिन्ट के लिए कि लिए कर लेंगे लो फ्रेम पर और प्याज अलका सब न चुका है अब मसाले अट करेंगे एक चम्मच दनिया a powder कि बच सब्सकिल चो चाली तो घुल लेटे में तमाटर नहीं करें कि तमाटर में दाल में मिलाए था तो आप मार प्याज बुन चुका कि थोड़ा सा पानी एट कर देंगे कॉकर को खुमा कर बस अब फांच मिनट तक इसे हम लो फ्लेम पर उबाल लेंगे ताकि मसाले उद्ञाल में अच्छे से चले उजाएं यह तो फ्रेंड्स मैं पका लिए है दाल हमारी तैयार हो चुकी है इसमें से मैंने यह मिक्स निकाल लहा है मिर्च निकालें बॉर जू करें कि तीखे लगते हैं हचका अपने जिरा राइस को सर्व करती हैं तो सबसे पहले मैं दाल को सर्व कर लेती हूँ अब सर्व करती हूँ चावलों को तो ये देखिए हमारे चावल कितने बढ़िया बने हैं कितने खिले खिले बने हैं ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा गुमा लीजिए ताकि वो आपस में चिपकने जाएं और एकदम खिले खिले बने अब इन्हें प्लेट में सर्व कर लेती हैं तो देखिए फ्रेंट सर्व हो चुके हैं हमारे गर्मा गरम दाल और जीरा राइस अब कितने टेस्टी बने हैं मैं आपको बताने सकती हूँ मैंने अभी टेस्ट करके देखा बहुत ही बढ़िया बने हैं तो इसी तरह से बनाईए आप पीली मूंदाल में थोड़े से चन खीए टेकले अपकरी बल और भाइस प्रेंट सर्वाशन अपर बने हैं से इसक्षा के झाल पीली मूंदाल में बने हैं मैं डे टेस्टी तो ओ। गड़े टेस्टी तो थावले टीच्टी तो पीली मैं